चलें आज बनाते हैं बहुत ही आसान मज़ेदार चिकन सैंडविच। ये बहुत ही हेल्दी है। चिकन सैंडविच बनाने के लिए पहले हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेंगे। कढ़ाई में ऑयल को गर्म कर लेंगे और इसमें डालेंगे मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज और इसे डालकर हमें जब तक फ्राई करना है जब तक ये हल्की सी सॉफ्ट नहीं हो जाती। प्याज हमारी सॉफ्ट हो चुकी है तो अब हम यहाँ पर डालेंगे एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को डालने के बाद हमें इसे 1 से 2 मिनट तक फ्राई कर लेना है और फ्राई करने के बाद में हम यहाँ पर डाल देंगे एक बड़ा चम्मच मैदे का। ये बाइंडिंग का काम करेगा। अब हम इसे थोड़ा सा पहले भून लेंगे। बीच में आप इसे इस तरह से भून लें, इसका कच्चापन दूर हो जाएगा। फिर इसके बाद हम प्याज और शिमला मिर्च में मिला देंगे। आधा कप दूध डाल देंगे और दूध डालकर जल्दी जल्दी चलाएंगे। फिर आधा कप जो बचा हुआ है वो भी डाल देंगे और अच्छे से मिलाने के बाद हम यहाँ मसाले डाल देंगे। इसमें हल्के फुल्के ही मसाले जाते हैं। एक छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच भुना पिसा हुआ जीरा, एक चौथाई चम्मच डालिए पिसी हुई काली मिर्च, टेस्ट के हिसाब से नमक डालकर हम इसे अच्छे से मिला देंगे। अब यहाँ पर मैंने 150 ग्राम श्रेडेड चिकन लिया है। इसके अलावा एक बड़ा चम्मच रेड चिल्ली सॉस और 2 बड़े चम्मच मेयोनीज के डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। हमें स्टफिंग को जब तक पकाना है जब तक कि ये गाढ़ी नहीं हो जाती। तो देखें अच्छे से इसमें बाइंडिंग आ चुकी है। अब यहाँ डाल देंगे हरी मिर्च और हरा धनिया और इसको डालकर अच्छे से मिला देंगे और गैस की फ्लेम को बंद करके इसे ठंडा कर लेंगे। तो देखें स्टफिंग हमारी ठंडी हो चुकी है। चले सैंडविच बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने ब्राउन ब्रेड लिए हैं, इस पर मैं देसी घी लगा रही हूँ। आप चाहे तो बटर भी लगा सकते हैं। दूसरे पर भी इसी तरह से देसी घी लगाकर तवे में रख देंगे और गोल्डन कलर आने तक इन्हें रोस्ट कर लेंगे। तो देखें बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। बाकी के जो 2 ब्रेड है उन्हें भी इसी तरह से हमें रोस्ट कर लेना है। बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर जब आ गया तो मैंने दोनों को फिर निकाल लिया। तो चलें अब हम सैंडविच बना लेते हैं। तो ब्रेड पर हम लगा लेंगे केचप और केचप को अच्छे से फैला देंगे और फिर यहाँ पर हम रख देंगे स्टफिंग। स्टफिंग आप अच्छी क्वांटिटी में रखें, इसी का अच्छा टेस्ट आता है। अब यहाँ सलाद पत्ता रख देंगे। आप यहाँ कोई और सब्जी भी रख सकते हैं जैसे टमाटर और प्याज। मैंने यहाँ चीज़ क्यूब लिया है, इसको हम ग्रेट करके डाल देंगे और यहाँ पर दूसरे ब्रेड पर मेयोनीज लगा देंगे और फिर इसके ऊपर रख देंगे। इस तरह से हमारा एक सैंडविच तैयार है। तवे को हम ग्रीस कर देंगे देसी घी से और ये ब्रेड रख देंगे। दूसरा सैंडविच भी हमें इसी तरह से तैयार करके तवे में रख देना है और ऊपर से लगा देना है ये देसी घी। अब हम इन्हें अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पका लेंगे। तो देख लेते हैं तो बहुत अच्छा सा कलर आ चुका है और दोनों को पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी इसी तरह का कलर आने तक रोस्ट करेंगे। देखिए हमारा चिकन सैंडविच बनकर बिल्कुल तैयार है। दोनों को निकाल लेंगे। अब उसे हम कट करके दिखाते हैं। तो देख सकते हैं आप ये कितने क्रिस्पी बने हैं और बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप इनको एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देख सकते हैं बढ़िया मज़ेदार हेल्दी सैंडविच बनकर तैयार है। मैंने इसे केचप के साथ सर्व किया है। आपको ये चिकन सैंडविच कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना।